देश में बढ़ते प्रदूशन को लेकर कई राजियों ने पटाकों को बैन कर दिया है। इसी कड़ी में यूपी सरकार ने आगामी 30 नवंबर तक प्रदेश में पटाकों की खरीद विक्री पर रोक लगा दी है। यूपी सरकार के आदेश के बाद प्रदेश के प्रशासने कारे करताओं में खासा जाग रुकता देखने को मिल रहा है। बड़े पर पानी से छिड़काओं भी करवाए गया। जहां एक और प्रशासन प्रदूशन पर कावू पाने की कोशिश कर रही है। तो वही दूसरी और कुछ कारिक करता प्रदूशन फैलाने वाले बंपटाकों को छुपाते भी नजर आ रहे हैं। देखे एक खास रिपोर्ट। हुआ है है। यह जो कदम है ना वहां फरकार का बहुत सराणी है। और हम अबूं की इसमें अपने शरीब की वेस्टेज करते हैं। और वाटल यहां की वेस्टेज करते हैं। और थोड़े से थोड़े से आनंद के लिए हम मतलब यह के लाख रुपे खर्च कर दो अगर थोड़े के लिए किसी गरीब की शादी होते हैं तो वहां पांच रुपे नहीं दे सकते लेकिन इसमें मतलब यह के हम पचास अजार खराप कर दें तो आप NGT के साधेश का प्रवाइ की जा रही है पुलीस पर दोबरा तो उसको लिए क्या गहेंगा आप उसको लिए इस से बहुत अच्छा हो रहा है यह पहले सी चलता भी हाल और वहां पर चाहिए लगातार धर धर जाके हम लोग फालाशनी कर रहे हैं और कई गरों में अदर पंडरों में उसे इंदर ऐसी जगों से माल परामत हो रहा है और शाम पर चलेगा उसके बाद जैसी परिस्थिती रहती है और हम लोग यह मान के चल रहे हैं कि दिवाले तक हम लोग रोज सुबह से शाम तक यह सच ऑपरेशन चलाएंगे घर घर दुकान दुकान बिल्कुल कड़ाई के साथ और सक्ति के साथ यह सब्सक्राइब तरफ फरूक नगर में ही क्यों यह उपरेशन चलाए जा रहा है और घर घर में चलाए जा रहा है लेकिन पिछले कुछ समय से लगातार हम लोग सक्त सक्त करवाई कर रहे हैं जिसमें अगयर फ्रैक्रियों को चुबवाने से लेके बड पटागों का बंडारन कर रहे हैं उसके ऊपर भी हम लोग सक्ति से रेट डाल रहा है और जब कर रहे हैं और जब कर रहे हैं और यहां पर दस सेक्टर में जिसके और दस पुलिस ऑक्टर उनके साथ नगर पालिका और इंगिनियर्ट की थी और तब धरगर की तलाकी यह लोग ले रहे हैं काभी भाई महत्रा में सामान यहां बर आमद हो रहा है जिसको की अम्ता रश कराएगा 120 दी प्लेस्मेंट के साथ हम देंगे आपको मौका लाइफ 24 मीडिया इंसिट्यूट एड्मिशन ओपन रेजिस्ट्रेशन के लिए कॉल करें 9560464170